मिलेगा। Want in English or you?
साथियों, <clears throat> मैं सिर्फ यही कहूंगा, उसके बाद आपके सवाल भी लेंगे, कि छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी बौखलाई हुई है, घबराहट में है, अत्यंत परेशानी में है, क्योंकि उन्होंने साफ देख लिया है कि छत्तीसगढ़ की आम जनता स्पष्ट रूप से बहुमत कांग्रेस को ही देने वाली है। इसीलिए आखिरी दिनों में ईडी का भरपूर दुरुपयोग किया जा रहा है और अभी-अभी सिंघवी साहब ने आपको बताया है कि मार्च 2022 से लेकर छत्तीसगढ़ सरकार कार्रवाई कर रही है। इसकी जानकारी आपको दी जाएगी विस्तार से, जो जानकारी, जो कार्रवाई की गई है छत्तीसगढ़ की सरकार से। छापे मारे गए हैं दिल्ली में, उड़ीसा में, मध्य प्रदेश में, पर दुबई में तो हम छापा नहीं मार सकते ना। दुबई में तो सिर्फ केंद्र सरकार कार्रवाई कर सकती है। एक मामले में जो अभी लोकसभा एथिक्स कमेटी के सामने है, उसमें तो खूब दुबई की बात होती है, पर इस मामले में mahadev app के बारे में दुबई में जो कार्रवाई करनी है, अभी तक केंद्र सरकार ने उसके ऊपर कुछ किया नहीं है। हालांकि ऑनलाइन बेटिंग को 28% जीएसटी भी लागू कर दिया है, इसको कानूनी दर्जा दिया गया है, ये गैर कानूनी नहीं है, इसको कानूनी बना दिया है और उसके ऊपर 28% जीएसटी भी लगाया दिया। तो ये बिल्कुल साफ है। और कल आपने देखा होगा, पढ़ा होगा, बीजेपी सरकार ने अपनी घोषणा पत्र निकाला है छत्तीसगढ़ में। जो रेवड़ी की आलोचना करते थे प्रधानमंत्री, जो हमारे गारंटी की आलोचना करते थे ये प्रधानमंत्री, कल हमारे बीजेपी की ओर से जो घोषणा पत्र निकाला गया है वो सिर्फ नकलची घोषणा पत्र है। जो एलपीजी सिलेंडर के बारे में उन्होंने वादा किया है, जो धान की खरीद के मूल्य में वादा किया है, ये तो कांग्रेस ने पहले किया था। और जब हम कर्नाटका में गारंटी पहले पहली बार राहुल जी ने इस शब्द का इस्तेमाल किया था, तब खूब आलोचना हुई। और अब कह रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में मोदी की गारंटी होगी धान के मूल्य में या ये एलपीजी सिलेंडर के बारे में। तो ये सब जो ये क्या दिखाता है? घबराहट दिखाता है, बौखलापन दिखाता है, परेशानी दिखाता है। हार निश्चित है, जो भी करें हम डरेंगे नहीं, जो कानूनी कार्रवाई करना है हम करेंगे। चुनाव आयोग को भी हम जाएंगे, क्योंकि ये मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट है, ये मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट का समय है। और जिस तरीके से ईडी ने आरोप लगाए हैं हमारे मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ के ऊपर और उसके बाद कहते हैं सब्जेक्ट टू इन्वेस्टिगेशन। ये सब मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट, आचार संहिता का ये उल्लंघन है। चुनाव आयोग में जाएंगे, जो कार्रवाई करनी है न्यायालयों में हम ज़रूर अगले कदम लेंगे। हम डरे नहीं हैं, लड़ेंगे, सत्य हमारे पक्ष में है। और 3 दिसंबर को जनता छत्तीसगढ़ में और राजस्थान में स्पष्ट तरीके से इनको जवाब देगी।